पहले कोन मरेगा फिराना मशली या फिर आप आये 3D ऐनमेशन की वदस्ति समझते हैं फिराना मशली को जैसे ही पानी से बाहर निकाला जाता है तो 30 सेगेंड तक तो उसे पता ही नहीं लगता कि वो पानी से बाहर है इसलिए जब आप उसे निंगल रहे होंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी लेकिन 30 सेगंड के बाद फिराना मशली को जैसी ही पता लगेगा कि वो पानी से बाहर है तो वो थोड़ा जट पटाने लगेगी आपके पेट में मुझूद एसेट फिराना मशली को बहुत तकलीफ देगा जिसकी वसे खत्रा महसूस होने पर आपके पेट के अंदर काटना शुरू कर देगी कुछी देर में इंटरनल ब्रेडिंग की वट से आपकी मौत हो जाएगी